क्या, आपने कभी सोचा है कि जो आप mouse यूज़ करते हैं, उस पे आप कितने right click करते होगे, कितने left click करते होंगे, कितने बार लिचल करते होंगे, और वो कितने distance cover करता होगा अब आप यह सोचेंगे कि ये सब कौन count लेक्र नहीं कूई है लिकिनी का application है उसका नाम है Iograph ये यूज़ करने के बाद आपको एक graphical image मिल जाएगी जिसमें आपको पता चलेगा कि आपका जो mouse आप यूज़ कर रहे थे desktop पे अगर इसको background में आप रन करेंगे तो एक graphical image बनेगी जिससे आपको पता चलेगा आपका mouse cursor miles and miles का distance cover करता है और तो mouse to tron से हमें पता चलेगा कि कितनी बार हम left click press करते है mouse में कितनी बार हम right click press करते हैं कितनी बार हम scroll करते हैं और कितना distance scroll करके mouse को move करके cursor को move करके हम cover करते हैं और कितने time में हम cover करते हैं इसमें आप अपने desktop के हिसाब से settings भी कर सकते हैं और plus आप अपना data upload कर सकते हैं plus दूसरों का data भी आप देख सकते हैं तो चलिए देखते हैं इसमें first को है तो जो first है उसने 29,33,420 keystrokes प्रेस किया अपने keyboard पे keys प्रेस किया और 376.84 miles का distance उसने mouse scroll करके cover किया है उसी अगर हम kilometers में convert करें तो 606.465193 kilometers होता है अब अगर हम इसे map पे मैं आपको represent करूँ आप सूचते होंगी कितना distance होता होगा 606 kilometer कितना बड़ा distance होता होगा तो अगर मैं इसे google पे मैंने search किया कि कितना distance कितने से कितना होता है तो वो 609 kilometers का Mumbai to Goa का distance मुझे पता चला तो almost अगर थोड़ा सा वो बंदा और करें तो वो इतना scroll कर रहा है अपने mouse को कि उसने Mumbai to Goa इतने distance उसने सिर्फ mouse pointer को scroll करके cover कर ली है अगर आप सोचते हों कि यह distance बहुत है तो आप खुद calculate कर सकते हैं कि आप कितना scroll करते हैं अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं 740 yards यानि कि 0.676656 km सिर्फ दो घंटे में मैंने इतना scroll किया अपने mouse को अब अगर मैं इसे एक महीने में convert करना चाहूं तो इसे मैं 12 से multiply करके 28 से multiply करूंगा और answer आएगा जो है 248640 इसे अगर मैं kilometers में convert करूं तो ये कुछ हो जाएगा 227.356416 km अब अगर मैं इसे एक साल में convert करूं यानि कि 12 से multiply करूं तो ये हो जाएगा 2728.276992 km अब ये distance कितना होता है मैं आपको map की मंद से बताने की कोशिश करता हूं अगर suppose मैं कन्या कुमारी में खड़ा हूं तो ये कश्मीर तक का distance होगा 2856 km यानि कि लगबग उतना जितना मैंने एक साल में अपना mouse pointer को scroll किया है और ये सिफ approximate है accurate results नहीं है approximate जो मैं दो घंटे में जितना scroll किया उसके हिसाब से हो सकता है कि मैं ज्यादा भी scroll करूं या हो सकता है कि मैं कम भी scroll करूं तो ये approximate result है तो आप ये सब software description में link है वहाँ से आप download करके test कर सकते हैं अपने उपर कि आप कितना scroll करते हैं इतना यूज़ करते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद इस वीडियो के लिए इतना ही और अब मैं आप से अगले वीडियो मिलूँगा तब तक के लिए बाई-बाई और हाँ subscribe कीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया हो तो